हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. यदि आप है Bihar board कक्षा नौ के स्टूडेंट और आप लोग का एग्जामिनेशन है विज्ञान का, तो मैं आप लोगों के लिए सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का आंसर लेकर के आ चुका हूं। इस video में हम लोग इसके सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के साथ साथ इसके सारे आंसर को देखने वाले हैं, तो आप लोग video के अंत तक बने हुए रहें और सारे के सारे क्वेश्चंस को आप लोग नोट कर लें। साथ ही आप लोग आप लोग अगर हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ से भी जुड़ जाए ताकि आप लोग को वहाँ पे पेपर मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करें हम लोग यह video और देखना शुरू करें। यहाँ पे आप लोग देखिएगा तो यहाँ पे पहला नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है। यहाँ पे पहले देख लीजिए, एक से आठ तक संख्या में से मात्र चार का आपको आंसर करना है। पहला नंबर क्वेश्चन है, आधारी राशि क्या है, जिसका आपको आंसर आगे की मिलेगा, आप लोग अंत तक बने हुए रहें। दूसरा नंबर है विस्थापन क्या है, तीसरा है न्यूटन के गति के तृतीय नियम को लिखे, चौथा शक्ति क्या है, पांचवा है प्रतिध्वनि यानी इको क्या है। इन सारे प्रश्नों का आंसर आप लोग को आगे मिलेगा। छठा नंबर है उत्प्लादक उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं, सातवां है एक समान त्वरण क्या है, आठवां है ध्वनि के तीव्रता की प्रबलता में क्या अंतर है। ये सारा क्वेश्चन का आंसर आप लोग को आंसर मिल जाएगा आगे की ओर। आप लोग को इस आठ क्वेश्चन में से मात्र चार का आंसर करना है। हमने जो भी आंसर प्रोवाइड किया है उसमें से आप लोग को सिर्फ चार क्वेश्चन का आंसर लिख लेना है। आगे की ओर हम लोग चलेंगे तो यहाँ पर आएगा इसका सब ए, पाँच नंबर वाला यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, नौ नंबर और दस नंबर प्रश्न जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर समतल सतह में समतल सतह से ध्वनि के परावर्तन को दिखाने के लिए प्रयोग का वर्णन करिए या कार्य की परिभाषा दीजिए, धनात्मक एवं ऋणात्मक एवं शून्य कार्य का उदाहरण के साथ यहाँ पे जो है उसको बताना है। तो इसका आंसर आपको दोनों में से दोनों का आंसर आप लोग को मिल जाएगा, जिसमें से आप लोग को किसी एक का आंसर कर लेना है। अब हम लोग यहाँ ग्यारह से देखेंगे तो ग्यारह से Chemistry का क्वेश्चन स्टार्ट है। इसमें भी आप लोग को अठारह तक क्वेश्चन दिया गया है, जिसमें से आपको चार क्वेश्चन का ही आंसर करना है, यानी कि आठ में से आपको सिर्फ चार का आंसर करना है। तो देखेंगे यहाँ पे ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, तत्व और यौगिक में कोई दो अंतर लिखना है। दूसरा बारहवां नंबर जो है वो है ऊर्ध्वपातन क्या है और दो उदाहरण देना है। तीसरा है परमाणु क्या है। उसके बाद अगला की ओर हम लोग चलेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा फॉल्ट है और तो सारा क्वेश्चन का आपको लेकिन आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन में यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, आ, लेकिन इसका सारा का आंसर आप लोग को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग जैसे देख सकते हैं बीसवां नंबर है हरित गृह प्रभाव पर एक संक्षिप्त निबंध लिखे। तो चलिए अब हम लोग चलेंगे इसके आंसर की ओर। तो यहाँ पे आप लोग के लिए बायोलॉजी का दो क्वेश्चन है और बाकी क्वेश्चंस का आप लोग को यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। ठीक है, जैसे पहला क्वेश्चन था आधारी राशि क्या है, तो उसका आप लोग का आंसर जो हो गया यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है वैसी राशि जो किसी दूसरे राशि पर निर्भर न हो उसे आधारी राशि कहते हैं।
अथवा स्वतंत्र भौतिक राशि को ही आधारी या मूल राशि कहा जाता है। ये आप लोग का हो गया पहला का आंसर। दूसरा आता है विस्थापन क्या है, तो उसका आंसर आप लोग को यहाँ पर दिया गया है। आप लोग यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इसको नोट कर सकते हैं। आगे की ओर हम लोग चलेंगे तो अगला यहाँ पर आता है, आ, देख सकते हैं विस्थापन का। अगर आप वहाँ से अगर स्क्रीनशॉट नहीं ले पाए होंगे तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद तीसरा नंबर है न्यूटन के गति के तृतीय नियम को लिखिए, तो वो भी इसका आंसर आप लोग को यहाँ पे मिल गया। आप लोग अगर आगे की तरफ चलेंगे तो भी आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगा। इसको आप लोग आराम से video को रोक करके इसको लिख सकते हैं, और नहीं तो आप लोग इसको आराम से क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आराम से आप इसका यूज कर सकते हैं एग्जामिनेशन में जा कर के। उसके बाद अगला आता है शक्ति क्या है, तो उसका आंसर यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद है प्रतिध्वनि किसे कहते हैं या प्रतिध्वनि क्या है, तो आप लोग को पता ही होगा कि जब आप लोग किसी खाली स्थान पे या खाली कमरे में या फिर कभी आप लोग अगर खाली बगीचे वगैरह में जाइएगा और आप जो भी आवाज़ लगाइएगा तो आपको जो लगेगा कि रिटर्न आवाज़ आ रहा है वही इको कहलाता है, यानी प्रतिध्वनि कहलाता है। वो उसी के बारे में यहाँ पे डिटेल्स में लिख देना है। तो उसके बाद आगे की तरफ हम लोग चलेंगे तो अगला आता है उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं, तो उत्प्लावकता से आप लोग परिचित होंगे ही आ, कि जब किसी भी वस्तु को जब जो भी पानी के अंदर डाला जाता है तो पानी क्या करता है कि जितना आप उस पर बल लगाते हैं उतना ही पानी आपके ऊपर बल लगाता है, वो बाहर फेंकने का प्रयास करता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उत्प्लावकता बोलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं तरल पदार्थ, गैस तथा द्रव का वह गुण जिसके कारण किसी वस्तु को उसमें डुबाए जाने पर वह वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल लगाता है, उत्प्लावकता बल कहलाता है। अगला आता है एक समान त्वरण क्या है, तो उसके बारे में यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बराबर समय अंतराल पर वस्तु के वेग में हुए परिवर्तन को एक समान त्वरण कहा जाता है। आगे की ओर हम लोग चलेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का जो है यहाँ पे आंसर है आप लोग के पास। कार्य की परिभाषा दे, धनात्मक कार्य और ऋणात्मक कार्य का और शून्य कार्य का उदाहरण दीजिए। तो कार्य की परिभाषा यहाँ पर हो गया। आप लोग देख सकते हैं कि कार्य वह भौतिक क्रिया है जिसमें किसी पिंड पर बल लगा करके उसे मूल स्थान से विस्थापित किया जाता है, अर्थात वस्तु पर लगाए गए बल तथा उत्पन्न विस्थापन के अदिश गुणनफल को वस्तु की कृत कार्य कहा जाता है। अब देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ धनात्मक कार्य के बारे में आप लोग देख सकते हैं। धनात्मक यदि किसी पिंड पर आरोपित बल तथा पिंड के विस्थापन की दिशा के मध्यम कोण जब जीरो डिग्री हो जाता है तो उसे हम लोग धनात्मक कार्य बोलते हैं। और उसी तरह से धनात्मक कार्य जो हो गया यहाँ पर और ऋणात्मक कार्य का यहाँ पर आप लोग हो गया, आप लोग देख सकते हैं जब दोनों के बीच नब्बे या एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन जाए तो उसको ऋणात्मक कार्य बोला जाता है। अब यहाँ से आप लोग का Chemistry का स्टार्ट है आंसर, तत्व एवं यौगिक में अंतर। तो तत्व और यौगिक में यहाँ पर अंतर आप लोग का लिखा हुआ है। आप लोग को आराम से स्क्रीनशॉट ले लेना है या आराम से इसको लिख लेना है और एग्जाम में जा कर के इसको छाप देना है सेम टू सेम।
इसी तरह से आगे को हम लोग चलेंगे तो यहाँ पे आप लोग का आता है यहाँ पर ऊर्ध्वपातन क्या है, उदाहरण के साथ लिखिए। तो यहाँ पे ऊर्ध्वपातन का यहाँ पे आंसर दिया हुआ है। साथ ही अगर आप कमेंट करेंगे कि इसको आप लोग को आप लोग को चाहिए तो आप लोग को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप लोग टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइए। परमाणु क्या है उसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ पर इसको स्क्रीनशॉट लेकर के इसको आराम से लिख सकते हैं, या फिर वहाँ से अगर नज़र नहीं आ रहा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं परमाणु के बारे में लिखा हुआ है। आयन क्या है तो आयन के बारे में भी यहाँ पे लिखा हुआ है। समस्थानिक क्या है तो समस्थानिक का भी यहाँ पे आंसर कर दिया गया है। अब आगे की ओर हम लोग चलेंगे तो आएगा यहाँ पर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसमें से हरित गृह प्रभाव पर यहाँ पे संक्षिप्त टिप्पणी लिखा हुआ है। आप लोग इसको यहाँ से देख करके आराम से इसको लिख सकते हैं। आ, इसमें किसी भी तरह का कोई भी चेंजेस नहीं है। अगला आता है जीव विज्ञान का यहाँ पे प्रश्न आ रहा है, तो कोशिका को जीव की संरचनात्मक इकाई क्यों कहा जाता है, तो यहाँ पे इसका आंसर आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। इसका या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप लोग आसानी से इसको अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अगला यहाँ पे आप लोग देखिएगा तो यहाँ पे जो लिखा गया है पादप और जंतु कोशिका में अंतर, तो यहाँ पे आप लोग इसको इस तरह से लिख सकते हैं और उसके बाद जो है आप लोग इसको एग्जाम में जाकर के लिख सकते हैं। अगला आता है थैलोफाइटा के दो मुख्य लक्षण को लिखिए, तो इसका यहाँ पे आंसर लिखा गया है, आप लोग आसानी से इसको लिख सकते हैं। उसके बाद है माइटो माइटोकॉन्ड्रिया के संरचना एवं कार्य को लिखिए, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका आंसर ये हो गया। आप लोग इसको आसानी से लिख सकते हैं। और साथ ही टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइए, वहाँ पे मैं आप लोग को ये सारा क्वेश्चन प्रोवाइड करा दूँगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप लोग से मिलेंगे अब हम लोग नेक्स्ट video में, जो कि गणित का video होगा। धन्यवाद।